असलाम अलेकुम यूज इस जवाद वेल्कम बैक टो इनदर वीडियो तो ले आए हूं जी आप लोग के लिए कंप्यूटर वाले बच्चे जो हैं इनके लिए ये वीडियो फस्ट वीडियो है आज ही अपलोड निशाला हो जाएगी आप लोग की इतनी कमेंट्स देख के मैंने का आज ही वीडियो बनाते हैं आला कि आज मैं बहुत ज्यादा बिजी हूं उर्दू के एंसी क्यूज वाली वीडियो अभी अपलोडिंग पे सोरी एक्सपोर्टिंग पे लगा गया हूं अभी उनके सब्जेक्टिव की वीडियो बनानी है तो मैंने का चलिए नैपियर बोन एंड सल्यड रूल पहला यह आपके क्वस्चेन है उसके बाद अगला क्वस्चेन है सक्षिन भी में शॉट क्वस्चेन यह इंपूर्टर्ट इसके बाद का मैंने का बैस को इसके बाद तो यहां पे थ Garag तो यहां पर एंटिब्छट बीट्वेण is asking for his father to replace his home computer for CRT monitor with an LCD monitor तो एहमत था जो कि एक 9th class का student था वो अपने अमी अबा को कहता है कि आप क्या काम करें हमारा जो 9th class हमारा जो CRT वो बड़े वाला computer होता है वो जो गैंडा सा बड़ा सा computer है तो उसको क्या करें LCD से replace करें तो हम उसकी डिमांड को इस तरह justify कर सकते हैं कि definitely उसका दिल करता है यार latest technology हो मारे गर में और light saving हो energy saving हो जो भी आपका है इसका answer आपने लिखने अपने पास से नहीं चोड़ना बाकि यह अगला question कौन से है कि what will happen if the storage devices are removed from a computer so this is again a important question to computer काम ही नहीं करेगा फिर उसके बाद differentiate between system and application software this is very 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 important तो आगे अगर हमाएं तो how student can use computer to improve their academic performance or give any three uses of computer in a school library name few household appliances with a computer microprocesses is used उसके बाद हमारे what are the tasks performed by an operating system what are the tasks performed by a walker so differentiate between analytical engine or what are the various tasks that are performed by mark one यह वले आपने कर लेने हैं बहुत important हैं बेशक अभी कई बचे कह रहे हैं आप बुक से बता रहे हैं और भाई मैं अस्मान से उतारके ने question answer ले किया हूं जो बता रहे हूं आप लोग करो अभी computer वाले बचे भी कह रहे थे आपने तो सारा बुक से करा दिया फिर जब पेपर सारा बुक से आ गया तो पिर कह रहे थे thank you sir paper पर सही हो गया यह हो गया तो जो करा रहा होता हूं चुप चाप कर लिया करो ज्यादा सवाल जबाब फ़दूल किसम के जो लड़के के करते हैं यह ना किया करो बाकी long question के लिए आपने किया प्रिपेर करना है में आपको बाद में कराऊंगा राइट शॉर्ट नोट अं सेकंड जेरेशन अ कंप्यूटर और टेक्नॉलजी यूज इन इट और आपने शॉर्ट नोट लिखने हैं किसके उपर जी हाड़वेर इंजीनियर के उपर उसके बाद डैटा बेस मेनेजर के उपर नेटवर्क एड्मिनिस्टेटर के उपर और वेब डिजाइनर के उपर उसके बाद आपने लिखने हैं कि डिस्क्राइब तो फॉल्विंग टाइपस अफ एप्लिकेशन सौफ़वेर तो यह आप नीचे देख सकते हैं प्रोड़क्टिविटी सौफ़वेर इंटर्टेन्मेंट सिस्टम पे तो इसके एमसी के उस बाद मैं कराऊंगा आपको तफसील से इन्शालला काल इसकी सुबह सवेरे कोशिव करूंगा वीडियो डाल दूँ तो अभी चलते हैं आगे जी सेक्शन बी पे उसके बाद हम इस सेक्शन भी पर दें कंप्यूटर ससी का यह चेप्टर तो यह फ़नेमेंटल से ओस एंस ओस अपरेटिंग सिस्टम तो इसके बाद रोग इस वत्त यह चोंशंगर ईंस वीडियोग तो फैक्ट वॉल्टेशम तो इसको बाद रिफीड टा इसके बाद रिफेडियों टेवार्ट इने कंप्यूटर और इसदर आपको फारी इसके define unix and windows operating system differentiate between a single user and multi user operating system और उसके बाद what is meant by resources of a computer, what is an operating system, list common types of operating systems और उसके बाद what is a disk operating system, dosk और उसके बाद list the classification of operating system तो अगर हम आगे चलें तो यहां पे अपने लिस्ट the types of operating system को भी देख लेंए long question की बात करें इसमें तो long questions में हमारे पास यहाता है explain the functions of operating system, write the note on Macintosh और Linux operating system this is again a very very important question, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यह long question में आपका आजाएगा उसके बाद describe between following computer interface, command line interface, graphical user interface, menu drive interface उसके बाद describe the following type of operating system batch, real time or time sharing system आगे हम chapter 3 data communication पे आगे हैं तो इसमें आपने पहला question जो इसका आता है differentiate between analog signal and digital signal उसके बाद why digital signal are used in computer उसके बाद name the properties of good communication system उसके बाद give any three reason why guided communication medium is more reliable than unguided उसके बाद what is meant by transmission impairment उसके बाद differentiate between attrination and distortion and what is the cross talk or what is the dial up modem and why it is used, describe the data rate and border rate define the bandwidth, bandwidth बहुत important question है उसके बाद जी हमने why do satellites stay orbit in a level fall on the earth उसके बाद describe signal noise to ratio आगे अगर हम चलते हैं तो हमारे पास section number C आता है section number C में हमारे पास describe the components of communication system with the help of diagram आती है और उसके बाद describe asyncrose or syncrose transmission nodes और उसके बाद long में अपने twisted pair of cable coxial or fiber optic बहुत important है उसके बाद unguided media वाला भी देख लें और NIC network, interface card, router और switch this is again a very very important long question तो जिस पर very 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 important लिख रहा हूं यह तो आपने छोड़ने ही किसी सूरत में नहीं है उसके बाद use appropriate formula to determine the characteristic of a communication channel तो यहां पर हम आते हैं जी chapter number जो आपका 5 है इस पर तो chapter number I think so 4 है तो यह आपका chapter number 5 computer networks वाल है तो यहां पर आपने जो पहला question देखने है and describe any three difficulty of a company that may face in a running business or without having a computer network उसके बाद what is meant by what is meant by data transmission is again an important question और उसके बाद आपने very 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 important question उसके बाद what is a star topology star or bus or ring topology these questions are really really important question तो यह मैंने एक बार presentation भी दी और बहुत important presentation थी और उसके बाद mention any three problems which may occur from peer to peer connection peer to peer networks को भी आपने देखने हैं और what is ISDN what is CMDA technology and write a note on point to point network what is meant by communication over network or write on a communication via telephone network यह भी देख लेने हैं long में कर आएं तो what are the advantages of using a network this is again important question describe client server and peer to peer networks उसके बाद describe the type of network based on the area covered explain the type of network topology and write a note on DSL and internet connection this is again a very very important question you have to follow and you have to practice it very hard so अगला जो आते हैं हमारे पास compare the data communication on the lines on the basis of transfer rate as per cost month this is again a very very important question and you have to write its advantages and they said wantages तो आगे हम आते हैं chapter number six पे computer and security ethics पे तो you have to attempt the nine parts and the first one is describe the cyber crime what is the importance of computer cyber security and difference between hacker and cracker उसके बाद five symptom of malware be important है और उसके बाद what is differentiate between authentication and authorization उसके बाद हमारे पास जवाता है which authentication methodology provides the high secure identification and verification justify your answer and what is meant by information privacy give any three drawbacks of software piracy what are the types of problem may be faced if a computer user do not comply with moral guidelines or computer ethics name the three places where authentication of people is required and describe the some commonly committed cyber crime so you have to write a lot of cyber crimes as you have heard in newspaper or somewhere else so here is question number 12 what are the computer viruses and describe the multi-modal authentication and there you go to the section c and here you have to discuss three long questions and you have to attempt two of them so define malware and describe its type this is again a very important question explain how malware spreads or explain how to protect the system software from virus attack what are the common methodology of authentication and just define the computer ethics and this is again an important question and describe some you know cyber crimes so here i'm gonna discuss some of the important question from whole book so the first one for in the short question is elaborate the open source software shareware and freeware and what do you know about random sx memory ram and differentiate between engine and analytical engine or define unix unix and windows operating system this is from your whole book all of five to six chapters and write the three objectives of operating system and write the digital signal why the digital signals are used in a computer uh give any three reasons why guided communication medium is more reliable than unguided list the data transmission terminology is differentiate between server and client what is the star topology and why it is real liable than bus or ring topologies write a note on deal of dsl internet connection differentiate between hacker and cracker and differentiate between authentication and authentication and authorization and there it goes with section c we have to attempt two questions and number one is what are the advantages of using the networks describe the client and a server peer to peer network describe the components of communication with the help of a diagram explain as synchros and synchros transmission with the no modes of example use appropriate formula it's so it's so much air is running out of air use the appropriate formula to determine the characteristics of communication channel define the computer ethics and what are the cyber crimes so so i hope i hope that today's video will be good so do subscribe to my youtube channel stay tuned allah afis and if you have any query any comment just comment it below and i will respond as soon as possible take care allah afis